द्राइब कर दिया ये ड्रामा कर रहे हैं आडिया तुम्स्तान है तुम्हारी खाली स्थान यानि कि ये वाला स्थान जो है तुम्हारा खाली आदी सम अनाइडेंटिफाइड पीपल दे वर केरिंग फ्लैग्स भई ये फ्लैग्स करी कर रहे थे खालिस्तान के और ये खालिस्तानियों को मज़ा आता है सुनके तो खालिस्तानी बाड करा और इसने एक औरगनाज़ेशन बनाई वारिस पंज आब दे जिसका ओरिजनल वारिस पंज जैन दोस्तों मैं हूं मैं जो गरवारिया और आप देख रहे हैं तो चैनल के डैलोग्स इस वीडियो को लाइक करिया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिया बेल आइकन दबाना बिलकुल मद धूली है दोस्तों खासतोर से वो हमारे दोस्त जो की वीडियोस देखते हैं पसंद भी करते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब भी करते हैं दोस्तों इसके पहले कि मैं अब आपको लेटिस बताऊं कि क्या चल रहा है वही कीड़ा जो खालिस्तानियों का था वो कीड़ा उनके पेट से उनकी नाक के थरू बाहर निकल गया एक इंस्टाग्राम एंडल है जिसका नाम है सिख कैलेंडर ठीक है नाम उसका सिख कैलेंडर है पहले तो जितने भी खालिस्तानी हैं मैं उनको बोलना चाहता हूं साफ तोर पे आप कैनेडा में हो आप यूएस में हो आस्ट्रेलिया में हो यूके में हो दुनिया के किसी कोने में हो या खालिस्तानी हो किसी नाली के अंदर हो किसी नाली के अंदर हो तुमारा सिख धर्म से कोई लेना देना नहीं है तो stop misusing the name of such a beautiful religion and a beautiful faith stop misusing it ठीक है ये दूसरे सिखों का नाम बदनाम मत करो तुम तो ही बदनाम पाकिस्तानी हों के साथ तुमारी दोस्ती है तो अब ये पता लगता है कि जो पाकिस्तान से पैसे लेते हैं वो कितने गलीज, कितने गिरे हुए और इस खुबसूरा धर्म पे, सिख धर्म पे कितना बड़ा ये दाग बनने की कोशिश कर रहा है बन नहीं पाऊगे, लेकिन कोशिश कर रहा है Anyway, so-called sick calendar एक Instagram handle है भाई उसमें ये देखिए क्या कहा गए, ये देखिए ज़रा इनके भारत में bank account freeze करिये है इनकी property जब्त करिये और जो योगी जी करते है न यूपी में वह ही काम आपको करना है, इनकी property इसके उपर चला ही है इनकी property के उपर चला ही है बुल्डोजर और वो वीडियो डाली है यूट्यूब पर सोशल मेडिया पर, Twitter पर कि बेटा बड़ा खालिस्तान, खालिस्तान हो रहा था ले तेरा घर, ले तेरा घर इसके उपर बुल्डोजर है और जो इनसे पैसा लेगा, उसको खास तोर से इनके गाउं में जाके अनॉंस्मेंट कर देनी चीए कि तुम्हें भी आतंगवादी गोशित कर देगा ठीक, और तुम्हारे घर पे भी बुल्डोजर चलेगा इनको जड़ों से उखाड के फेकने की जरुवत है इनके ना, बहुत ज़्यादा कौकात इनकी बढ़दाई खालिस्तानियों की क्यों बढ़दाई तो इसमें हमारी गल्कियों की गल्कियों की हमने इनके गलों से इनको पकड़ानी और इनको घसीटा नहीं सोगता लेकिन अब घसीटने की बारी आगई है सबसे पहले भारत में ठीक है? यह जो अमरिक पाल जैसे है ना कुत्पे बिल्ली सबसे पहले इनका कॉलर पढ़के नकेल कसो बढ़के सबसे पहले ठीक है? इनके घरों पर बुल्डोजर पहले यहां पे चलाओ बारत में सबसे पहले यह जो इंडिया में है यह कहते हैं कि रिटाइड आमी मेजर यह कह रहा है कि सिखों के घर तोड़ दो जैसा कि यूपी में आक्शन था तो बुल्डोजर से सिखों के घर तोड़ दो यह कह रहा है और इसमें जो पागल के बच्चे हैं इस इंस्टाग्राम में ये कह रहे हैं कि अच्छा ये बोला था अच्छा ये बोल दिया ये कर दिया, ये कह दिया ये ड्रामा कर रहे हैं, अरे बेवकूफ हो तुम तो खालिस्थानी हो, बुद्धी तो है नहीं तुम्हारी खाली स्थान, यानि कि ये वाला स्थान they should not be able to enter India इनको block करिये सबसे बड़ी बात इनके भारत में bank account freeze करिये है इनकी property जब्त करिये और जो योगी जी करते है न यूपी में वह ही काम आपको करना इनकी property इसके उपर चला ये bulldozer इनकी property के उपर चला ये bulldozer और वो video डाली है YouTube पर और social media पर Twitter पे कि बेटा बड़ा खालिस्तान खालिस्तान हो रहा था ले तेरा घर ले तेरा घर इसके उपर बुल्डोजर ठीक है और जो इनसे पैसा लेगा उसको खास तोर से इनके गाउं में जाके announcement कर देनी चाहिए कि तुमें भी आतंगवादी गोशित कर देंगे ठीक और तुमारे घर पे भी बुल्डोजर चलेगा इनको जड़ों से उखाड के फेकने की जरूरत है इनके ना बहुत ज़्यादा कौकात इनकी बढ़ गए इन खालिस्तानियों की क्यों बढ़ गए इसमें हमारी गलती उनकी गलती नहीं है क्योंकि हमने इनके गलों से इनको पकड़ा नहीं और इनको घसीटा नहीं चड़कते लेकिन आप घसीटने की बारी आ गई है सबसे पहले भारत में ठीक है ये जो अमरिक पाल जैसे है ना कुत्ते बिल्ली सबसे पहले इनका कॉलर पढ़के नकेल कसो सबसे पहले ठीक है इनके घरों पे बुल्डोजर पहले यहां पे चलाओ बारत में सबसे पहले ये जो इंडिया में है ठीक है फिर आइडेंटिफाइ करो CCTV फुटिज से एक एक बंदा वो जो चड़ा था ना तिरंगा लेके उसको CCTV TV फुटिज से मीडिया फुटिज से आइडेंटिफाइ करो कौन है वो पता लगाओ कौन है आपको पता लग जाएगा अगर आप थोड़ा बहुत बाचीत करेंगे वहाँ पे UK में आपको पता लग जाएगा कि वो फलाना था जो चड़ा था उसका घर ढूंडो कहा है और उसका घर के उपर बुल्डोजर फिरो देखा दोस्तों आपने आपने देखा मैंने क्या बोला मैंने बोला जो खालिस्तानी हैं जो देश के खिलाफ काम कर रहे हैं उनकी खालिस्तानी टेर्रिस की जो प्रॉपरटीज हैं उसमें बुल्डोजर मारो इन गधे की उलादों ने क्या करा है कि ऐसे फेक इंस्टाग्राम हैंडल्स पर क्या बोला इनों ने इन गधे की उलादों ने खालिस्तानियों ने ये बोला एक नीनी मेजर तो ये बोल रहा है कि सब जिखों के घर तोड़ दो अरे बुद्धिहीन खालिस्तान तुम खालिस्तान ही हैं तुमारा बिनकुल ठीक है अच्छा दोस्तों यूएस के गुर्दवारे में लड़ाई हो गई और दो लोग क्रिटिकली इंजर्ड है मुझे नहीं पता कोई जिंदा है कि नहीं अभी लेकिन लास्ट आई हर्ड वस क्रिटिकली इंजर्ड है हुआ क्या मैं आपको बताता हूँ हुआ ये कि ये गैंग वार था और ये गैंग वार में ये लड़ाई गुर्दवारा साब के बीच में गुर्दवारा साब जो है वो बगवान का घर है तबी मैं कहता हूना खालिस्तानी ये दिमाग से पैदल लोग हैं ये नोट हीुमन बिंग्स ये इन्सान कहलाने के लाइक ये खालिस्तानी ठीक है इन्होंने क्या करा है बेसिकली मुझे पता लगा है विश्वस्टी सूत्रों की ये गैंग वार किसम का था और वहां पे खालिस्थानी था, उन दोनों में लड़ाई हो गई, अल्राइट, अब लड़ाई हो गई, फिर गोला गाली हो गई, और ये गोली जो चली है, ये गुर्दवारा साब के बीच में चली, ये खुद अपने आप में कितना बड़ा पाप है, भगवान के घर में, ये ये आर ला ठीक है, ये जो फौजी है, इसने चलाई गोली, दूसरी पाटी ने चलाई गोली, फौजी का बाप कुलदीप सिंग, और कुलदीप सिंग भिंडरावाले का बहुत बड़ा फैन और नोन खालिस्थानी सपोर्टर, ठीक है, लेकिन एक मैं आपको बाद बताता हूँ, ये पड़ी अजीब सी बात है, और ये मैं सोच, मैं चारा हूँ कि जो गर्वर्मेंट है ना, ये भी इसके बारे में थोड़ा सा सोचे, गर्वर्मेंट इसके बारे में थोड़ा सा शोध करे इस चीज़ पे, थोड़ा सा थिंक थुरू करे इस चीज़ को, खालिस्तानियों को सिद्व मुसेवाले का murder करा था जब सिद्व मुसेवाले का murder हुआ था वो Lawrence Bhishnoy ने करवाया था ऐसा agencies बोल रही है और ऐसे media में reports आई है अब वो court क्या बोलेगी आगे? तब हम आपको तब की report देंगे लेकिन लोग कहते हैं कि सिदू मुसेवाला को लॉरेंस बिशनोई नमर वाए अब एक खालिस्तानी जो है ना ये बहुत डरते हैं लॉरेंस बिशनोई से ये लॉरेंस बिशनोई से इतना डरते हैं कि यहाँ पे लॉरेंस बिशनोई जो कि जेल के अंदर है वहाँ पे कनड़ा में कनड़ा में इनके गले सूख जाते हैं लॉरेंस विश्णोई के नाम सुखे अब आप बोलेंगे साब एक बात बताईए हिंदुस्तानी जेल में एक हिंदुस्तानी गैंक्स्टर है जो की जेल के अंदर है जो शायद जेल से निकले ना निकले किसी को नहीं पता वहाँ पे कैनेडा में बैठे जो खालिस्तानी है या यूएस में बैठे खालिस्तानी है उनको क्यों खौफ लग रहा इतना क्योंकि सबके कनेक्शन पंजाब में है सबका जुड़ा हुआ है पंजाब से मामला किसी का रिष्टदार है, किसी का दोस्त है, किसी का बाई है किसी का मामा है, किसी का चाचा है, किसी का ताया है कोई ना कुछ इनके जुड़त आज भी है और ये बहुत डरते हैं लॉरेंस बिश्णोई से इनको इतना खौफ है लॉरेंज बिशनोई से दूसरी चीज है कि लॉरेंज बिशनोई ने ये दिखा दिया है कि उसकी पहुँच है कुछ लोग कहते हैं 500 कुछ लोग कहते हैं 1000 पता नहीं कितने लोग हैं इसके गैंग में nobody knows और मुझे खुद नहीं पता कितने हैं जितने मूँ उतनी बाते हैं कोई कहता है 500 कोई कहता है 1000 कोई कहता है इसके पास 100 शूटर हैं कोई कहता है 200 शूटर हैं I don't know यार मुझे इसकी knowledge नहीं है बिलकुल भी लेकिन ये मैं आपको पका बता रहा हूं कि खालिस्तानी अगर किसी से डरता है तो Lawrence Vishnoy से डरता है उसको लगता है बंदा मार देगा जो सिदु मुसेवाले को मार सकता है वो हमें तो निप्टाई देगा, हमारे रिष्टारों को निप्टाई देगा ये बहुत बड़ा इनका डर है खालिस्तानीों का सबसे, they are very scared of Lawrence Vishnoy और ये पता है, मुझे मैं बताऊंगा नहीं, आपको किसने मुझे बताई बट, very very senior person very senior person and he does not live in India, he lives abroad और उस senior बंदे ने मुझे बात बताई he's currently serving and he told me that this is the truth Gaurav these people are deathly scared of Lawrence Vishnoy Lawrence Vishnoy का नाम सुनते ही खालिस्तानियों के मूँ से जाग निकलना चुरू हो जाता है कि क्या हो गया क्या हो गया क्या हो गया ठीक है दूसरा दोस्तों जब वो ललत जाग के उपर अटाइक हुआ था हमने दो दिन पहले आपको बताया था एक दिन पहले की रोखन्ना ने अब रोखन्ना ने ये बोला यही रोखन्ना ये है जो ये कह रहा है कि राहुल गांदी को जो डिस्कौलिफाइ कर रहा है वो डिस्कौलिफिकेशन वापस लो पहली चीज़ रोखन्ना साब एक बाद बताईए वो सुप्रीम कोट का मामला है तो हमें सुप्रीम कोट बताईगा भारत का कि हमें क्या करवा हैं पहली चीज़ आप दखिल अंदाजी करने वाले कौन होते हैं भाव नख और मठ डालो किसी और के फटेमें पैर मठ डालो तुम भजोगे बुरी तरीके से ठीक है ये मैंने देखा है कई मैं सबकी बात नहीं कर रहा पर कुछ-कुछ ऐसे लोग है who feel that just because they sit in a quote-unquote first world country they have every right to pass comments on the other nations हमने कभी बोला ट्रंप के बारे में हमने कभी बोला जो वाइडन के बारे में हमारी तर्फ से किसी का बायान आया अरे तुम्हें ट्रंप को जेल में डालना है फांसी देनी है प्रेजिएंट बनाना है तुमारा headache है यार हमारा कोई headache है वो हमने तो कभी किसी मुल्क के बारे में नहीं बोला तो तुम क्यों इतने बड़े चौधरी बनते हो कि भारत के बारे में यू थेंग इंडिया विल टॉलरेट और ये जो ट्वीट है मैं रोखन्ना का ट्वीट दिखाना चाहता हूँ यहापर रोखन्ना भी गेम खेल रहा है यह कंडेम इसने कर दिया कि Lalit Jha के साथ वाइलेंस हुआ ये कहता है इस वाइलेंस अगेंस ललिट Jha is outrageous and an assault on journalism I condemn it in the strongest terms Lalit is one of the fairest and most thoughtful journalists thank you to our security for protecting Lalit and diplomats in the consulate बाई साब एक बात बताईये न रोखन्ना साब मैं आप से सवाल पूछना चाहता हूँ यहाँ why didn't you have the courage to say क्यों खालिस्तानी आपकी constituency में vote देते हैं इसलिए है moral courage यह होती है name, I am naming them everyday I am naming खालिस्तानी's every single day और I am on record ये चुहें हैं सबके सब खालिस्तानी जूटे, मकार, पाकिस्तान से एक पाकिस्तान भिकारी भिकारी से भीक मांगने वाला अब उसका क्या level होगा मैं तो खुला बोल रहा हूँ रोख खालिस्ताना साब आप क्यों नहीं बोल रहे है why aren't you speaking the truth why aren't you naming and shaming them ये कौन है are these some unidentified people they were carrying flags भई, ये flags केरी कर रहे थे खालिस्तान के ये खालिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे आपको नहीं पता लगा कौन है ये क्यों आपको नहीं समझ मैं आए खालिस्ताना साब आप बिलकुँ टाल गए कोने साब we condemn the violence don't condemn violence खालिस्ताना साब condemn खालिस्तानी तब समझेंगे आपके कितना गूदा है यह हवाई बाते मत करा करो हमारे सामने दोस्तों एक नय वीडियो सामने आया है और वीडियो ये कहता है कि साब जो खालिस्तानी है उन्होंने जो Indian Embassy है युस में The Indian Embassy in US उसको थ्रेटन करा है और Mr. Taranjeet Singh Sandhu है जो हमारे honorable ambassador है वहाँ पे, उनको threaten करा है यह कहते हैं कि hypocrisy will come to an end and the people at the embassy will have nowhere to run to यानि कि जो embassy, भारत के embassy के लोग हैं वहाँ पे, US में, उनको भागने की जगह नहीं मिलेगी यह कह रहे हैं यह लोग, कह रहे हैं इनको भागने की जगह नहीं मिलेगी यह खालिस्तानी है ठीक है, जब बहार गोरे के देश में रहता है तो यह खालिस्तानी बबरशेर बन जाता है, ठीक है ये चचुहा है ना खालिस्तानी ये बबर शेर बन जाता है क्योंकि उसको पता है गोरा बात करता है हुमन राइट्स की गोरा कहता है कोई बात जब जब तक गोरे पे बात ना है जब तक गोरे पे बात ना है वरना गोरा पूरे एराक को साफ कर देता है गोरे को बुरा लगे तो अफगानिस्तान को साफ कर देता है जबकि एराग और अफगानिस्तान का 9-11 से कोई लेना देना नहीं लेकिन गोरा साफ कर देता है मुल्क के मुल्क तबाह कर देता है गोरा लेकिन जहां खुद की बात हुती है गोरा कहता है Human Rights दिल बड़ा दुखता है गोरे का गोरा कहता है human rights गोरा कहता है racial equality गोरा कहता है constitution और यही खालिस्तानियों को मज़ा आता है सुनके तो खालिस्तानी गोरे का constitution का फाइदा उठाके यह सब बखवास करते हैं लेकिन वही खालिस्तानी जब इंडिया में होते हैं तो बन जाते हैं अमरित पाल सिंग भगोडा अमरित पाल सिंग भगोडा बनके कभी इस नाली में कभी इस बिस्तरे के नीचे चुही की तरह भागते रहते हैं यह खालिस्तानियों का असली रूप है ठीक है और यही रूप इनको दिखा रहा था लॉरेंस बिश्णोई समझ रहा है मैं कहा जा रहा हूँ इस बात को लेकर उप पुराना गाना है ना कि बात निकलेगी तो फिर दूर तलग जाएगी मैं चीज़ें बोलना नहीं चाह रहा लेकिन इस खालिस्तानी जा अच्छा अमरित पाल सिंग जो खालिस्तानीों का भगवान है अमरित पाल सिंग देखिए बात यह है कि आपको पता है दीप संदू था जो फिल्म एक्टर था और जो फर्मर प्रोटेस्ट और वो भी एक खालिस्तानी टाइप कर था हुआ उसने वारिस पंजाब दे बनाई अब देखो जी इंट्रेस्टिंग बड़ी बात है उसने बनाई वारिस पंजाब दे और वारिस पंजाब दे से क्या हुआ कि उसने बोला कि मैं कई काम करूँगा मैं सोशल वर्क के काम करूँगा ड्रग, डी अडिक्शन के बारे मैं बात करूँगा, ये करूँगा, वो करूँगा, ठीक है, अब क्या हुआ कि अमरितपाल सिंग उसको कॉल करता है, कि दीब पाजी, दीब पाजी, मुझे ये वारेश पंजाब दे, आप मुझे दे दो, नाम बड़ा अच्छा है, और मुझे ये नाम चाहिए, दीब सिद्धू इतना परिशान हो गया, कि उसने अमरितपाल सिंग का नंबर ब्लॉक कर दिया, अमरितपाल सिंग's mobile number, क्यों अमरितपाल सिंग बिसिकली irritating man, पीछे पढ़ गया हो, कर दो, कर दो, क्योंकि अमरितपाल सिंग has been trained by the Pakistanis, आप समाझने मेरी बात, इस man has been trained by the Pakistanis, मांगना, तो उसकी कला है यार, उसका God-given talent है मांगना, तो उसको जैसे पाकिस्तानी ने बोला, कि मांगते, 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 तुम इतना मांगो, कि irritate हो के ना, अच्छा, उसने नहीं दिया, उसने number block कर दिया, तो उसका भाई, मंदीप, अच्छा, एक organization बनाई, वारिस पंजाब दे, ठीक है, उसमें पंज और आप के बीच में इसने dash डाल दिया, और वारिस में A-R डाल दिया, पता नहीं, spelling change करके, backdated, इसने वारिस पंजाब दे बनाई, यानि कि जिस वारिस पंजाब दे, कि ये बात कर रहा है, अमरित्माल सिंग, कितन बनाई, चोर है, अरे यार अगर तिरे को वारिस पंजाब दे नहीं मिलती, वो नाम नहीं मिलता, कोई और नाम रख लेता, यार, पुतर पंजाब दे रख लेता, है ना, और अगर खाले स्थानियों का organization बनाई, तो खोते पंजाब दे, तब तो मज़ा आता, खोते पंजा का मज़ा, लोग भी मज़ा लेते, तू famous हो जाता भाई रातों रात, अभी तू infamous हो गया, ठीक है भाई, तो ये इसने करा, इसने fraud करा, और इसने एक organization बनाई, वारिस पंजाब दे, जिसका original वारिस पंजाब दे से कोई लेना देना नहीं था, और इसने दीब सिद्धू की popularity, because he was a film actor, उसकी popularity पे ride करके, इसने अपना माहल पंजाब में बनाया, और लोग confused हो गए, क्योंकि इसने उसको अपने facebook page से link कर दिया, अब सब लोग कह रहे हैं कि जी, he is the natural successor of दीब सिद्धू, तो ये तो दीब सिद्धू का natural successor है, जबकि ऐसा कुछ नहीं था, इसने दीब सिद्धू के साथ भी फ्रॉड करा, इसने दीब सिद्धू के साथ फ्रॉड करा, इसने दीब सिद्धू की family के साथ फ्रॉड करा, अब ये फ्रॉडिया भाग रहे हैं जगे, ये अमरित्पाल सिंग की सची कहानी है, दोस्तों, इंडिया ने जो Canada का High Commissioner है, नई दिली में उ टेक all steps which they are required to ensure the safety of our diplomats and security of our diplomatic premises, so that they are able to fulfill their normal diplomatic functions, ये इंडिया के Ministry of External Affairs का statement है, ठीक है, ये जो Indian Consulate of Vancouver में, वहाँ पे ये लोग एकटा होगा और वहाँ पे इनोंने धंकिया दी हैं और जो भी काम कर, देखो यार, मैं एक बाद बता हूँ आपको, simple, सीधी, साधी बात है, ये क्यों बुलाना है, why, why should we request Canada, जो हमने UK के साथ करा है, that we should do with any other country who does not support us, और ये US के साथ हम पहले एक बार कर चुके हैं, मुझे सनियाद नहीं हैं, लेकिन एक बार I think, if memory serves me right, we have done this with US once before, हटाओ इन सबकी security, Canada की, US की, Australia की, सबकी security हटा दो, बोलो कि तुम इतने बड़ा एपिएफ का नहीं मिलेगा, तुम खुद मैनेज करो, मैं आपको बता रहा हूँ, this is nothing but racism, this is so called, you know, white supremacy वाला जो मामला है इनके दिमाग में, कि इंडिया के high commission, इंडिया के embassy को कुछ हो, हमें कोई फरक नहीं पड़ता, हमारे बंदे को कुछ नहीं होना चीए, वरना बहुत क्योंकि भाईया, सही बात है, इनके दिमाग में पता है, क्या picture चल रही है, कि एक गोरा and hundred non-whites, तब उनकी जान बराबर होती है, भारतिये मारा जाए, भारतिये को कुछ हो, तो कोई अब देखो, ललिच जाको अटैक हुआ, उसके इधर सर पे इधर कान के पास, लठ मारे उसके, यही चीज अगर किसी American journalist के साथ हो जाती ही इंडिया में, तो भाई साथ वहाँ पे state department phone करा हो, यह आप दिस तिंग, दिस तिंग, फलाना, डिमका has happened, यह सब ड्रामा करते हैं, हमारे बंदे के साथ होत, चुप मैं सब, because ललिच जाकी जो life है, वो इतनी important है नहीं, ठ कहते हैं कि जर्नलिस्ट के खिलाफ, यही American जो कहते हैं ना, कि इंडिया में जर्नलिस्ट के खिलाफ हो रहा है अब एद तम्हारी जमीन जर्नलिस्ट के साथ हुआ, तुमने क्या उखाड लिया? तुमने कर का लिया? जो जुटी-जुटी, लंबी-लंबी फेकते हो, और रो क्योंकि पूरी movement चली थी और कई लोगों ने लाठियां खाई, कई लोगों ने गोलियां खाई, कई लोग जेल में गए, तो मैं थोड़ना बोल सकता हूं कि मेरे दादा, मेरे नाना जेल गए थे, तो मैं उनका ही अभी तक खाता रहूं, कि I belong to a freedom fighter family, in India, almost everybody belongs to the freedom fighter family, आप Tamil Nadu म कहीं पे भी मद्धप्रदेश, उत्रप्रदेश, कहीं पे यहां पे तो भरे पड़े हैं एर इंडिया में, लोग जिनके बाप दादाओं को गोली मार दे थी अंग्रेजों ने, ये तो कभी गाना नहीं गाते हैं, तुम क्यों इतना गाना का रहे हो भाई, why are you singing such a song, रोख कि these people cannot be allowed to operate on our soil, protest is one thing, but they are getting violent, it is your responsibility, और Indian government से मैं हाज जोड के request करूँगा, and specially to Dr. S. Jashankar, sir, इन सब के जितने भी High Commissioner और Embassy हैं, जो जो भी हमारे खिलाफ ऐसे काम करवा रहे हैं, आप सब के खिलाफ बोलिये, sir, हम इच्छा जी साब बात करिये, हम इच्छा जी को बोलिये, फ देखते हैं, क्या करते हैं यह लोग, Embassy इनके खुले छोड़ दो सब के सब, तब इनको पता लगेगा, कि हिंदुस्तानी जान की भी उतनी कीमत है, उतनी ही कीमत है हिंदुस्तानी जान की, जितनी एक गोरे की जान की कीमत है, दोस्तों, आज का वीडियो ही पे खतम होता है, वीडियो अगर आपको पसंद आए, तो वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और बेल आइकन दबाना बिलकुल नदूलिएगा, जाहिंद वंदे मातरम, भारत माता की जाहिए! कर दो हमारे रखवारे बिलकुल नदूलिएगा, जाहिं। एमना बेलाए उन्देदिए लिए तर बाजंद वंदेए, खता है, वीडियो नदूलिएगा, भारत मातरम, भारता है, वीडियो दूलिए आए, ऑापको अव्यों सब्सक्त टो अव्यों साया ठाए, वीडियों